बारह मई इंटरनेशनल नर्सेस डे। ये दिन 12 मई खास है, क्योंकि इस दिन मनाया जाता है इंटरनेशनल नर्सेस डे। तो अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, इसके पीछे क्या स्टोरी आपको पता होना चाहिए। आईएनडी यानी इंटरनेशनल नर्सेज डे एक इंटरनेशनल डे है जो कि हर साल 12 मई को आपका मनाया जाता है and that is the anniversary of Florence Nightingale birth. Florence night Florence Nightingale, जी हाँ वही जिनको आप कहते हो लेडी विद द लैम्प. तो लेडी विद द लैम्प, इनका आपका जन्म हुआ था 12 मई को और हर साल इनकी नर्सिंग के क्षेत्र में कंट्रीब्यूशन को याद करने के लिए हम इंटरनेशनल नर्सेस डे मनाते हैं। आइए बात करते हैं फ्लोरेंस नाइटिंगेल की। ये कहाँ पर जन्मी थी? 12 मई 1820 को इनका जन्म हुआ था। ध्यान रखिएगा 12 मई 1820 को इनका जन्म हुआ था इटली के फ्लोरेंस नामक शहर में। नाम को भी बाद में शहर का फ्लोरेंसी नाम आ गया था और इनका नाम आपका फ्लोरेंस नाइटिंगेल। इन्हें आधुनिक नर्सिंग का संस्थापक कहते हैं। आधुनिक नर्सिंग का संस्थापक फ्लोरेंस नाइटिंगेल को। अंतर्राष्ट्रीय नर्सिंग डे इन्हीं की याद में मनाते हैं। एक टाइम पर युद्ध हुआ, क्रीमिया युद्ध। उस क्रीमिया युद्ध में आपका इन्होंने बहुत घायलों की सेवा करी। बाद में 1860 में लंदन के सेंट थॉमस हॉस्पिटल में नर्सिंग स्कूल की स्थापना की और पेशेवर नर्सिंग यानी प्रोफेशनल नर्सिंग की इन्होंने फाउंडेशन रखी। एक किताब लिखी इन्होंने नोट ऑन नर्सिंग, ये याद रख सकते हो। और महारानी विक्टोरिया इनको रॉयल रेड क्रॉस से नवाजा। 13 अगस्त 1910 को इनकी डेथ हुई और 1965 से इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्स ये नर्सिंग डे हमेशा मना जाता है। तो लेडी विद द लैम्प याद रखेंगे फ्लोरेंस नाइटिंगेल, जन्मदिन है इनका 12 मई, राइट। और किताब का नाम इनका ध्यान रखेंगे आप, नोट्स ऑन नर्सिंग। बात करते हैं एक और महान शख्सियत हमसे दूर हो गई है। 1971 के युद्ध में जो स्क्वाड्रन लीडर थे जिन्होंने मिग उड़ाया हुआ था, मिग इक्कीस, इनका नाम था अनिल भल्ला और ये अनिल भल्ला की आपकी डेथ हुई है। साथ ही साथ एक और इम्पोर्टेंट खबर इंटरनेशनल मीडिया से निकल के आ रही है। बहरीन के प्रिंस जिनका नाम है प्रिंस मोहम्मद हमद मोहम्मद, बहरीन के प्रिंस का नाम याद रखना है। बहरीन के प्रिंस हैं आपका मोहम्मद हमद मोहम्मद अल खलीफा। ये अपने साथ 16 लोग लेके गए, ठीक है। कौन? मोहम्मद अहमद मोहम्मद अल खलीफा अपने साथ कुल 16 लोग साथ में लेके गए। 16 लोगों की टीम के साथ माउंट एवरेस्ट पर इन्होंने आपका पताका हासिल की, जीत हासिल की। और ये पहली बार ऐसा है जब प्रिंस के साथ रॉयल गार्ड टीम के सदस्य थे। ये एवरेस्ट की नई ऊंचाई छूने वाली पहली अंतर्राष्ट्रीय टीम हो। आगे बात कर लेते हैं।
ओलंपिक के लिए भारतीय निशानेबाज क्रोएशिया रवाना हो गए। अभी ओलंपिक नहीं होने जा रहा, लंदन इस बार जो ओलंपिक होगा वो आपका जापान में टोक्यो में होना है। 2020 में होना था, कोविड की वजह से 2021 में शिफ्ट हुआ। अभी देखते हैं कि क्या हालात रहते हैं। इसमें आपका भारत के लिए 13 सदस्यीय निशानेबाजी टीम वो पहले क्रोएशिया जा रही है। क्रोएशिया एक यूरोपियन नेशन है जिसकी राजधानी जगरेब है। यहाँ पर ये लोग आपका ट्रेनिंग लेंगे, ट्रेनिंग के साथ साथ यहाँ पर इनके कुछ कॉम्पिटिशन्स भी होंगे। तो ये लोग आपका ढाई से तीन महीने ट्रेनिंग प्लस कुछ कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट करेंगे और मुख्य उद्देश्य है इनका ओलंपिक्स के लिए प्रिपेयर करना। तो ये क्रोएशिया की राजधानी ध्यान रखना कहाँ पर, जगरेब। आगे बात कर लेते हैं, उत्तराखंड में आज न्यूज जो आ रही उसके अनुसार टिहरी डिस्ट्रिक्ट में कई जगह पर बादल फटे, जिनसे कई दुकानें मकान जमींदोज हो गए। और आपको पता है कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है, तीरथ सिंह रावत। उत्तराखंड एक ऐसा राज्य जहां पर कोई भी मुख्यमंत्री अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाया। साथ ही साथ आपका उत्तराखंड आपको पता है सन 2020 में, नवंबर 2020 में उत्तराखंड का फॉर्मेशन हुआ था। उत्तराखंड के साथ आपका दो राज्य और छत्तीसगढ़ और झारखंड बने हुए थे। तो तीन राज्यों का गठन हुआ था सन दो हज़ार, ईयर 2000 में, नवंबर 2000 में। और इन नवंबर 2000 में जब से ये बना तब से कोई भी मुख्यमंत्री पूरा कार्यकाल नहीं कंप्लीट कर पाया, राइट। तो ध्यान रखेंगे आपका। अब एक खबर आपका इजराइल से आ रही है। इजराइल में आपका यरूशलेम, जिसको कि इजराइल की राजधानी अभी बना दिया गया है, इजराइल ने अपनी नई राजधानी यरूशलेम घोषित की। तेल अबीब से उसने अपनी राजधानी को शिफ्ट किया यरूशलेम, जो जगह तीन अलग-अलग धर्मों के लिए आपका पवित्र मानी जाती है, मुस्लिम धर्म, यहूदी धर्म और क्रिश्चियन धर्म, ठीक है। इन तीनों धर्मों के लिए ये जगह पवित्र है क्योंकि तीनों का इस जगह से कुछ ना कुछ लेना देना है। जीसस क्राइस्ट को सूली पर यहीं पर लटकाया गया हुआ था, राइट। यहूदियों का भी आपका यहीं से शुरू हुआ है आपका। तो ध्यान रखेंगे आपका इजराइल की नई राजधानी अब तेल अबीब नहीं है, अब नई राजधानी कौन है, यरूशलेम। आगे बात कर लेते हैं, इफिको ने एक लाख टन पशु चारा बेचा। इफिको यहाँ पर आपका है क्या, ये ध्यान रखना है। इफिको का फुल फॉर्म याद रखना है। IFFCO stand for the Indian Farmer Fertilizer Cooperative Limited. IFFCO is what? IFFCO is Indian, right? What is IFFCO? Indian Farmer Fertilizer Cooperative Limited. तो ये आपका है इफिको, और ये इफको ने आपका चारा बेचा हुआ है कितने का, करीब करीब आपका इन्होंने 160 करोड़ रुपए बेचा। आपको चारा का मूल्य नहीं याद रखना, आपको इफिको का फुल फॉर्म याद रखना है। इफिको का फॉर्मेशन हुआ था 1967 में और इफिको का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, नई दिल्ली में। ओके, तो इसका हेडक्वार्टर आपको ध्यान रखना है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है, नई दिल्ली में है। इफिको का full form Indian farmer fertilisers cooperative limited. ये एक मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी, सामान्य तौर पर जो सहकारी समितियां होती हैं वो किसी राज्य स्तर पर होती हैं, लेकिन यहाँ पर आपका बात की जाए तो ये मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी है। इसके चेयरमैन वर्तमान में बलवीर सिंह हैं, ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ आपका बात की जा रही है विकास दर को लेके, जो कोरोना के पहली लहर के बाद भारत तेजी से आपका उसने अपनी इकोनॉमी को संभाला था। तमाम जो इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज है जिनमें फिच है, मूडीज है, इन्होंने रेटिंग को भारत की सबसे अच्छी रेटिंग दिया और दुनिया की सबसे तेजी से जो विकास करने वाली अर्थव्यवस्था वो बताया। एक अनुमानता हमारी अर्थव्यवस्था की विकास दर 11, 12, 13 फीसदी रह सकती थी और यहाँ देख रहे हैं मूडीज जो कि आपका एक इंटरनेशनल क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, इसने 13.7 से कर दिया हुआ 9.3। तो मूडीज है, फिंच है, आ, उसके अलावा जो है आ, इनके बारे में आपको याद रखना है। इंडिया की क्रेडिट रेटिंग एजेंसी भी आपको याद रखनी, क्रिसिल, राइट, या ICRA, I C R A, Indian credit rating agency. तो ये क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज आपका फिच, क्रिसिल और मूडीज, इनके नाम आपको याद रखना। इन सब ने आपका जैसे सेकेंड वेव भारत में तेजी से फैलना शुरू हो रही है, लगातार अंतर्राष्ट्रीय विकास दर की जो गति है, जो हमारा इकोनॉमिक जो कह सकते हो कि आर्थिक विकास दर है, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट, उसको लगातार आपका उसका एजम्पशन की धीरे धीरे कम करती चली जा रही है। यानी आर्थिक विकास दर जो हमारी अनुमानित है अगले कुछ महीनों में, कुछ सालों में, उसको लगातार आपका ये कम करती चली जा रही है। साथ ही साथ चीन की दादागिरी एक बार और देखने को मिली जब उसने बांग्लादेश को बोला कि क्वाड में शामिल होने का नहीं। क्वाड आपको पता है आपका ये चार देशों का एक समूह है, खासतौर पर आपका हिंद महासागर में चीन के वर्चस्व को चुनौती देने के लिए या एशिया पैसिफिक रीजन में। इसमें ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, भारत है और अमेरिका है। ये चार देश आपका चीन की पूरी तरीके से घेराबंदी कर चुके हैं। बांग्लादेश को भी इसमें निमंत्रण दिया गया और चीन के सामने बड़ा मुश्किल आ रही कि अगर आपका इस तरीके से दक्षिण एशिया के देश भी आपका इसमें क्वाड में शामिल हो गए तो उसको आपका जो उसका एक सपना है हिंद महासागर में अपना प्रभुत्व स्थापित करने का, उसमें उसको झटका लगेगा।
आपकी बात हो रही है यरूशलेम की जो अल अक्सा मस्जिद है, इससे यहाँ से जब संघर्ष शुरू हुआ इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में, तो भारत में एक महिला, भारतीय महिला की भी आपका डेथ हुई है। भारतीय महिला ये यहाँ पर बेसिकली एक किसी व्यक्ति की आपका सेवा कार्य में लगी हुई थी और ये इनका नाम था सौम्या। ये एक केयर टेकर थी, खासतौर पर ये केरला की रहने वाली थी और इनकी आपका इसमें मृत्यु हुई है। जम्मू कश्मीर में एक न्यूज आ रही कि जितने भी लोगों ने कोरोना के कारण अपनी जान गंवाई, खासतौर पर अगर वो अपने परिवार की इकलौते कमाने वाले व्यक्ति थे, तो ऐसे लोगों को आपका खासतौर पर जो पंजीकृत श्रमिक हैं, खच्चर पालकी वाले, पिट्ठू वाले, इनको आपका हर महीने एक हज़ार रुपये मासिक पेंशन दी जाएगी। और इस बात की घोषणा की हुई है वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर या जिसको आप उपराज्यपाल कहते हो मनोज सिन्हा ने। अंत में आज यानी 12 मई का आपका ज्ञान क्या है, ईश्वर को भी मानव अवतार में कष्ट भोगने पड़े हैं। तो कष्ट हर एक व्यक्ति के जीवन में आते हैं। अगर आपने मानव रूप में जन्म लिया तो आपको कष्ट भोगना ही पड़ेगा। ईश्वर को भी मानव अवतार में कष्ट भोगने पड़े हैं। Thank you.